हेलो एंड welcome, स्वागत है आप सभी का महिंद्रा का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ और ये न्यूज़ सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट से संबंधित है। यहाँ पे जो फीमेल है, जो डॉटर होती है, उनको अपने फादर की प्रॉपर्टी पे किस तरह का अधिकार है, किस तरह के अधिकार से वो वंचित थी, सुप्रीम कोर्ट ने किस तरह का अधिकार अभी प्रदत्त प्रदान किया है और पहले किस तरह के अधिकार दिए गए थे बेटियों को अपने फादर की संपत्ति पे। तो यहाँ हम जानने की कोशिश करेंगे क्या है कंसेप्ट हमारी जो प्रॉपर्टी है that is a compulsory property जो होती है, कॉपर जो हम देख सकते हैं यहाँ पे कि इनहेरेंट जो प्रॉपर्टी है उसमें या फादर के द्वारा जो बाद में अर्जित की गई है, दादा परदादा की प्रॉपर्टी के अलावा जो फादर के द्वारा सेल्फ कमाई गई प्रॉपर्टी है, इसमें से कौन से प्रॉपर्टी में महिलाओं को अधिकार दिया गया है। तो यहाँ पे एक कॉन्फ्लिक्ट था, पहले सुप्रीम कोर्ट के पास एक केस आया था जिसमें जो है चैलेंज किया गया था Hindu Succession Act 1956 को, जिसमें महिलाओं को जो बेटियाँ होती हैं उनकी शादी के बाद भी उनके फादर की प्रॉपर्टी पे अधिकार दिया गया था। तो हम यहाँ पे जानने की कोशिश करें कि शादी के बाद फादर की प्रॉपर्टी पे जो महिलाओं को अधिकार मिला है वो फादर की एक्चुअली में कौन सी प्रॉपर्टी पे मिला है। प्रॉपर्टी जो है यहाँ पे एक होती है इनहेरेंट प्रॉपर्टी जो खानदानी चली आ रही है, जो हेरिटेज टू हेरिटेज जो है वो चली आ रही है, जैसे दादाजी की संपत्ति फादर को, और इस तरह से चली आई संपत्ति पे अधिकार होगा, या फिर फादर ने अपने से जो अर्जित किया है प्रॉपर्टी उस पे बेटियों का अधिकार होगा। ये एक जो है कसमकस सिचुएशन बना हुआ था। हालाँकि लॉज बहुत ही क्लियर थे, कानून बहुत क्लियर था, बट उसके बावजूद विवाद था। यहाँ पे अब जो सुप्रीम कोर्ट की वर्डिक्ट आई है जो कि Hindu Succession Act 1956 के संदर्भ में है, तो ये फीमेल को पूरे अधिकार देता है। ये लॉ जो है 2020 में एक तरह से हम देख सकते हैं कि जो राइट्स होता है फीमेल चाइल्ड के पास, जो कॉर्पसरी राइट्स होते हैं वो भी फीमेल को मिलेंगे और वो भी मेल की तरह ही इक्वली फादर की प्रॉपर्टी के लिए जो है बिल्कुल वो जो है एक तरह से उत्तराधिकारी हो सकते हैं। तो हम यहाँ पे देखते देखेंगे कि रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने, आपको पता होना चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट के पास ये केस गया था, मैं पहले आपको बताई। तो यहाँ पे एक कसमकस सिचुएशन बनी हुई थी कि फीमेल को अधिकार तो दिए गए हैं, लेकिन प्रॉपर्टी को लेकर के अभी भी जो है ये रहता है कि नाम नाम की प्रॉपर्टी फीमेल की होती है, ज़्यादातर जो एक्सेसमेंट होते हैं वो मेल के ही होते हैं। जैसे सपोज घर नाम का है कि फीमेल के नाम पे घर है, लेकिन एक्सेस उसको मेल ही करते, एक ये भी इशू सामने था। और सेकेंडली हम यहाँ पे देखेंगे कि जो फीमेल है उनको अधिकार तो है, लेकिन उनको इनहेरेंट प्रॉपर्टी पे अधिकार है और फादर की जो रिसेंट कमाई हुई प्रॉपर्टी है उस पर महिलाओं को अधिकार नहीं था। हाल फिलहाल में हम देखेंगे कि जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे है उसके रिपोर्ट से भी ये ये डेटा सामने आया कि 43% महिलाओं ने ये कहा कि उनके नाम पे बहुत सारी चीज़ें तो होती हैं बट उनको एक्चुअली में उनका एक्सेस नहीं होता, वो प्रॉपर्टी उनके कंट्रोल में नहीं होती। Hindu Succession Act 1956 जो कि आप देख सकते हो Mitakshara school of Hindu law ये कोडिफाइड करता है, Mitakshara school of Hindu law ये कोडिफाइड करता है Hindu Succession Act 1956 को, जिसके तहत फादर की प्रॉपर्टी जो है, इनहेरेंट प्रॉपर्टी जो है उस पर जो है लीगल हायर के तौर पे, है ना, कानूनी उत्तराधिकारी के तौर पे महिलाओं को भी ये अधिकार दिया गया है। यहाँ पे ये अधिकार जो है, ये वाला जो आप देख सकते हो, ये जो एक्ट है यहाँ पे, that is the Hindu succession act 1956, जो कि Mitakshara school of Hindu law codified की है इसको। ये लॉ लागू नहीं होता है मुस्लिम पे, क्रिश्चियन पे, पारसीज पे, जूइस पे, ठीक है। लेकिन साथ ही साथ जो बौद्धिस्ट हैं, सिख हैं, जैन हैं, या फिर जो फॉलोअर्स हैं आर्य समाज के, ब्रह्मो समाज के, या जितने भी जो एक तरह से सेक्ट्स बनाए गए हैं, उन सभी पे ये लॉ बिल्कुल इक्वली एप्लीकेबल होता है। बट यहाँ पे एक ग्राउंड आ रही थी जो कि आपको मैं बता चुकी कि फादर के द्वारा जो एक्वायर किया गया था प्रॉपर्टी उसके बंटवारे को लेकर के। तो अब यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जितने भी तरह के Hindu ट्रेडिशनल फैमिली के अंदर जो भी जो भी फैमिली ग्रुप या जो भी सेक्ट्स कम्युनिटी आते हैं, उन सभी को ये अधिकार दिया गया है कि अब वो जो 1956 के एक्ट और साथ ही साथ जो 2005 के एक्ट हैं उसको वहाँ पे इम्प्लीमेंट किया जाएगा। साथ ही साथ इस जजमेंट में उन्नीस सौ, उन्नीस सौ छप्पन के जजमेंट को ध्यान में रखते हुए 2005 के जजमेंट को क्या किया गया, यहाँ पे अमेंड किया गया। स्पेसिफिकली जो सेक्शन 6 है 2005 के राइट्स में, इसमें बदलाव किया गया, क्योंकि इसमें पहले जो है 2005 का जो राइट्स था इसमें जो लीगल हायर है वो फीमेल तो है लेकिन फादर के इनहेरेंट प्रॉपर्टी पे, तो यहाँ पे जो है ये शब्द चेंज किए गए और यहाँ पे डॉटर जो होंगे उनको भी जो है आप देख सकते हो यहाँ पे कॉपर्सेंस का अधिकार मिला है, इनके पास भी जो है एक तरह से आप ये अधिकारी है फादर की किसी भी तरह की प्रॉपर्टी को लेने के लिए। तो फादर का जो प्रॉपर्टी होगा वो उनके जितने भी चाइल्ड्स होंगे मेल फीमेल उनके बीच में इक्विटेबली अब यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट हो सकता है। तो this is all की फीमेल जो है उनको अपने फादर की प्रॉपर्टी पे पूरी तरह से अधिकार है, वैसे ही जैसे एक मेल चाइल्ड को होता है। तो this is the Supreme Court का वर्डिक्ट रिगार्डिंग डॉटर्स के अधिकार को लेकर के फादर की इनहेरिटेंस प्रॉपर्टी के साथ साथ फादर के द्वारा जो है इनकलकेट की गई आज तक की सभी प्रॉपर्टी पे। तो करना क्या है गाइज आपको, do like share and comment. Thank you, thanks for watching.